हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका Shiv Tech Smart में। जिस सेल का इंतजार सभी कर रहे थे, समर सेल का, वो स्टार्ट हो चुकी है। और मैं आपको बता दूं, इतने भर भर के डिस्काउंट्स देखने को मिल रहे हैं। तो फ्रेंड्स, अगर आप फोर्टी थाउजेंड के अराउंड में कोई लैपटॉप परचेज करने की सोच रहे हो तो बिल्कुल सही वीडियो पे आए हो। मैं इस वीडियो में कवर करने वाला हूं फोर्टी थाउजेंड के बेस्ट बजट लैपटॉप है। और इन सारे लैपटॉप्स में आप day to day task, multitasking है, tele work, office work, normal coding वगैरह आप आसानी से कर पाओगे। तो बने रहिए वीडियो में, काफी इंटरेस्टिंग वीडियो और रहने वाला है। सबसे पहले जो लैपटॉप मैं आपको बताने जा रहा हूं वो one of the best most selling laptop रहा है और फोर्टी थाउजेंड के अराउंड तो उसकी प्राइस कहना ही है, वो आराम से सेल में आपको थर्टी फोर या थर्टी फाइव थाउजेंड के बजट में मिल जाएगा। मैं बात कर रहा हूं HP के fifteen S F Q five double zero seven T U की, जिसमें मिलता है Intel core i three twelve fifteen U processor है, एट जीबी की D D R four thirty two hundred megahertz की रैम लगी हुई है। रैम को आप एक्सटेंड कर सकते हो, फाइव वन टू जीबी की एस एस डी मिल जाती है और वही इंटेल यूएचडी ग्राफिक्स मिल जाता है और सारे एसेसरीज पोर्ट्स दिए हुए हैं। फुल साइज का आपको कीबोर्ड मिल जाएगा और साथ ही बैकलिट कीबोर्ड मिल रहा है। और इस लैपटॉप की सबसे अच्छी बात यह है कि आईपीएस डिस्प्ले मिल जाती है। इस बजट में थर्टी फाइव थाउजेंड के बजट में आईपीएस डिस्प्ले अधिकतर ब्रांड प्रोवाइड नहीं कराते हैं। और ओवरऑल आपको तीन से चार घंटे का बैटरी बैकअप मिल जाएगा। तो अगर आप लोगों का बजट थर्टी फाइव थाउजेंड के आसपास है तो बिना किसी डाउट आप इस लैपटॉप के लिए जा सकते हो। और जो नेक्स्ट लैपटॉप मैं आपको बताने जा रहा हूं, इसमें आपको भर भर के फीचर्स देखने को मिल जाते हैं। मैं बात कर रहा हूं Acer Aspire फाइव है। इसका बजट है थर्टी सेवन थाउजेंड के बजट में इतने सारे फीचर्स है। इसमें लगा हुआ है latest Intel core i three thirteen fifteen U processor है, एट जीबी की L P D D R five है, फोर्टी एट हंड्रेड मेगाहर्ट्ज की रैम लगी हुई है ऑन बोर्ड है। और एक अच्छी बात है, आप रैम को अपग्रेड भी कर पाओगे क्योंकि आपको रैम का एक्स्ट्रा स्लॉट मिल जाता है। फाइव वन टू जीबी की P C I N V M E gen four S S D लगी हुई है। इस बजट में जनरली कोई भी brand gen four S S D provide नहीं कराता है। लेटेस्ट वाईफाई सिक्स और इंटेल यूएचडी ग्राफिक्स लगा हुआ है और इसमें काफी अच्छी क्वालिटी की डिस्प्ले भी मिल जाती है। 15.6 इंच की ten eighty P I P S anti glare display है, फुल साइज का कीबोर्ड दिया हुआ है, ओवरऑल बिल्ड क्वालिटी भी काफी अच्छी मिल जाती है। और इस लैपटॉप में मुझे एक इंटरेस्टिंग बात यह लगी, इसमें H D M I two point one port दिया हुआ है। जनरली इस बजट में कोई ब्रांड ये चीज प्रोवाइड नहीं कराता है। और एक है one U S B three point two type A port जो स्लिप एंड चार्ज को भी सपोर्ट करता है। या फ्रेंड्स मैं आपको बता दूं, थर्टी एट थाउजेंड के बजट में आपको आई थ्री थर्टीन जनरेशन का प्रोसेसर मिल रहा है, D D R five RAM लगी हुई है, जेन फोर एस एस डी लगी हुई है, H D M I two point one port मिल जाता है और बिल्ड क्वालिटी काफी अच्छी है। तो आप इस लैपटॉप के लिए भी जा सकते हो। और जो नेक्स्ट लैपटॉप मैं आपको बताने जा रहा हूं, अभी पिछले जो दो लैपटॉप मैंने आपको सजेस्ट किए हैं उनसे बेस्ट आपको परफॉर्मेंस देखने को मिलेगी, क्योंकि उनमें यू सीरीज का प्रोसेसर लगा हुआ था और अब जो मैं आपको बताने जा रहा हूं इसमें पी सीरीज का प्रोसेसर लगा हुआ है। मैं बात कर रहा हूं ASUS Vivobook 15 की। इसमें लगा हुआ है Intel core i three twelve twenty P processor है। अब देखो यहां मैं आपको बता दूं, यू सीरीज के कंपैरिजन में पी सीरीज के प्रोसेसर की परफॉर्मेंस काफी अच्छी मिलती है।
एट जी बी की D D R four thirty two hundred megahertz की ऑन बोर्ड रैम लगी हुई है और एक एक्स्ट्रा स्लॉट भी मिल जाता है, तो आप रैम को एक्सटेंड भी कर सकते हो। फाइव वन टू जी बी की एस एस डी मिल जाती है, वही इंटेल यू एच डी ग्राफिक्स के साथ ये लैपटॉप आता है। और मैं आपको बताऊं इसमें सबसे अच्छी बात इसकी ड्यूरेबिलिटी आपको काफ़ी अच्छी देखने को मिलेगी, क्योंकि ये लैपटॉप मिलिट्री ग्रेड सर्टिफिकेशन के साथ आता है। साथ ही इसमें वन एटी डिग्री की हिंज मिल जाती है, ड्यूरेबिलिटी काफ़ी अच्छी मिल जाती है। सिक्योरिटी के लिए आपको प्राइवेसी शटर मिल जाएगा, फिंगरप्रिंट सेंसर दिया हुआ है और डिस्प्ले 15.6 इंच की फुल एच डी लगी हुई है। ओवरऑल लैपटॉप काफी अच्छा है जिस बजट में ये लैपटॉप आ रहा है। और अब ये ऑनलाइन लिस्टेड है थर्टी एट थाउजेंड में, जिस डेट में मैं ये वीडियो बना रहा हूं। और कोई ऑफर्स वगैरह आपको मिल जाए तो और आपको एक्स्ट्रा डिस्काउंट मिल जाएगा। तो मैं हाईली रिकमेंड करना चाहता हूं कि आप इस लैपटॉप के लिए जा सकते हो। नेक्स्ट लिस्ट में जो मैंने लैपटॉप रखा है वो है Lenovo IdeaPad Slim three i, जो आता है इंटेल के latest i three thirteen zero five U processor के साथ है। एट जी बी की L P D D R five forty eight hundred megahertz की ऑन बोर्ड रैम लगी हुई है। फाइव वन टू जी बी की P C I N V M E gen four S S D लगी हुई है। जनरली इस बजट में जेन फोर एस एस डी मिलना काफ़ी अच्छी बात है। और लेटेस्ट वाईफाई सिक्स और ब्लूटूथ फाइव पॉइंट वन दिया हुआ है। और इस लैपटॉप के बैटरी बैकअप में भी आपको काफी इंप्रूवमेंट देखने को मिलेगा। Three cell forty seven watt hour की बैटरी लगी हुई है, तो आपको आराम से चार से पांच घंटे के आसपास बैटरी बैकअप मिल जाएगा। और काफी अच्छी क्वालिटी की डिस्प्ले भी लगी हुई है, 15.6 इंच की ten eighty P I P S anti glare display है। देखो यहाँ मैं आपको बता दूं, अगर आप आउटडोर में अधिकतर लैपटॉप को यूज करते हो तो ये लैपटॉप आपके लिए एक बेस्ट ऑप्शन हो सकता है, क्योंकि इसमें 300 निट्स की ब्राइटनेस मिल जाती है, 45% एंटी एसी कलर गैमट है और साथ ही फुल साइज बैकलिट कीबोर्ड मिल जाता है। और अच्छी बात एसडी कार्ड रीडर स्लॉट भी मिल जाता है, क्योंकि वो कंटेंट क्रिएटर्स के लिए काफी अच्छा ऑप्शन होता है। ओवरऑल मुझे ये लैपटॉप काफी अच्छा लगा जिस बजट में ये आ रहा है। जनरली इस लैपटॉप की प्राइस 42,000 रहती है और किसी ऑफर सेल में आप इसे लोगे तो आपको आराम से 40,000 के अंडर में ये मिल जाएगा। तो बिना किसी डाउट आप इस लैपटॉप के लिए जा सकते हो। लिस्ट का जो लास्ट लैपटॉप मैंने रखा है वो आता है आई फाइव ट्वेल्व जनरेशन प्रोसेसर के साथ। मैं बात कर रहा हूं Acer Aspire Lite की। देखो मैं आपको बता दूं, इसमें आपको मेटल बिल्ड मिल जाती है, i five twelve fifteen U processor लगा हुआ है, एट जीबी की D D R four thirty two hundred megahertz की रैम लगी हुई है, फाइव वन टू जीबी की एस एस डी मिल जाती है, सारे एसेसरीज पोर्ट्स मिल जाते हैं और फुल एच डी डिस्प्ले भी मिल जाती है। ओवरऑल ये लैपटॉप जिस बजट में आता है तो आप इसके लिए भी जा सकते हो। अभी ये लिस्टेड है 42,000 में और किसी ऑफर सेल में आप इसे परचेज करोगे तो और आपको अच्छे खासे डिस्काउंट्स मिल जाएंगे। तो यही थे टॉप फाइव लैपटॉप जो भी मैंने आपको सजेस्ट किए हैं। और मैं आपको बता दूं समर सेल में इतने सारे डिस्काउंट्स देखने को मिल रहे हैं, तो आप इनमें से किसी एक लैपटॉप के लिए जा सकते हो। और आप बताना कि आप 40,000 के बजट में कौन सा लैपटॉप परचेज करने की सोच रहे हो। आई होप आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल पर पहली बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। और इन लैपटॉप्स के रिगार्डिंग अगर आपका कोई क्वेश्चन है तो मुझे कमेंट्स बॉक्स में जरूर कमेंट्स करके बताना। आई होप आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल पर पहली बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। Thanks for watching, have a nice day. जय हिंद, वंदे मातरम।